आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटर की सब्ज़ी और वो भी इतनी स्वाद कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे और वो भी बिना किसी घी या तेल की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आलू मटर ले लिए हैं जिन्हें वॉश कर लिया है। कुकर लेंगे जिसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अगर पानी ज़्यादा भी डल गया तो कोई बात नहीं, वो इवेपोरेट हो जाएगा। अब साथ ही हम यहाँ पे चॉप प्याज ऐड करेंगे, जीरा ऐड करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिए, फ्लेम बिल्कुल धीरे रखना, क्योंकि इसमें घी या तेल हम ऐड नहीं कर रहे हैं। उसके बाद हम टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे और साथ ही हम यहाँ पे बेसिक जो मसाले हैं, जैसे कि हल्दी, नमक, स्वाद अनुसार धनिया पाउडर, आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, वो बिल्कुल ऑप्शनल है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और जो ग्रेवी है उसे पकने देंगे। जैसे ही देख सकते हैं आप, ये उबाल आ चुका है। इस टाइम पे हम भिगोए हुए आलू मटर इसमें ऐड कर देंगे। और आलू मटर ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो आप पानी कम ऐड करिए। अगर आपको ये चावल के साथ खाना है या आप तरी वाला खाना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा तरी वाला, तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करिए। और इसे हम दो से तीन विसल्स दिलवाएँगे। दो से तीन विसल्स हो चुके हैं। एक बार हम चेक कर लेते हैं कि अच्छे से जो हमारे आलू और मटर है वो पक चुके हैं या नहीं। तो आलू मटर अच्छे से हमारे पक चुके हैं। अब आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.